हेलो दोस्तों, Tax News India चैनल पर आपका स्वागत है। सीबीडीटी ने एक सर्कुलर जारी किया है। सर्कुलर नंबर है सर्कुलर नंबर दो, उन्नीस जनवरी दो हज़ार बाईस को किया है। इसके बीच में ये बताया गया अगर ULIP एक दो दो हज़ार इक्कीस के बाद इशू किए गए हैं तो उसमें जो आपका प्रीमियम है वो ढाई लाख से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। तो अगर ढाई लाख से ज़्यादा होगा तो Exemption जो आपको टेन टेन डी के अंदर मिलती है वो ख़त्म हो जाएगी। और अगर एक पॉलिसी कराई है तो एक पॉलिसी का ढाई लाख से कम होना चाहिए। तो अगर ज़्यादा पॉलिसीज करा रखी हैं तो किसी भी साल के अंदर ढाई लाख से ज़्यादा प्रीमियम नहीं होना चाहिए। जिस जिन भी पॉलिसी का ढाई लाख से कम होगा वो पॉलिसीज एग्जाम्प्ट हो जाएंगी और जो दूसरी पॉलिसीज हैं वो टैक्सेबल हो जाएंगी। तो ये तो अगर एक दो दो हज़ार इक्कीस से पहले की पॉलिसी है तो उनके ऊपर ये रूल लागू नहीं होगा। तो इस सर्कुलर के अंदर जो है अलग अलग एग्जाम्पल बनाए गए हैं। तो इसमें सबसे पहले एग्जाम्पल है कि एक चार दो हज़ार ग्यारह को पॉलिसी ली गई थी, एनुअल प्रीमियम पाँच लाख था, सम अश्योर्ड पचास लाख था और कंसीडरेशन एक ग्यारह इक्कीस की जो रिसीव्ड हो गई साठ लाख रुपए। तो क्या इसके अंदर टेन टेन डी की Exemption मिलेगी? तो आंसर है यस, क्योंकि ये पॉलिसी जो है एक फरवरी दो हज़ार इक्कीस से पहले की ली हुई है, एक चार दो हज़ार ग्यारह को ली है, तो इसलिए इस पर यह रूल लागू नहीं होगा। अब आ गया कि नेक्स्ट पॉलिसी है एक चार दो हज़ार इक्कीस के बाद ली है, एनुअल प्रीमियम पाँच लाख रुपए है और सम अश्योर्ड पचास लाख रुपए है और maturity पर साठ लाख रुपए मिले हैं। तो क्या ये एग्जाम्प्ट होगी? तो इसका आंसर है नहीं, क्योंकि इसकी पॉलिसी एक तो एक फरवरी के बाद ली गई है ये पॉलिसी और प्रीमियम भी पाँच लाख है, यानी कि ढाई लाख से ज़्यादा है। तो इसके अंदर क्या है कि ये पॉलिसी एग्जाम्प्ट नहीं होगी। एग्जाम्पल तीन है, इसके अंदर पॉलिसी के अंदर एक चार दो हज़ार इक्कीस के बीच में ली गई है, ढाई लाख प्रीमियम है। तो इसके अंदर क्योंकि प्रीमियम ढाई लाख है तो ढाई लाख तक तो माफी है, इसीलिए ये माफ हो जाएगी। नंबर चार पे है, दो पॉलिसीज ले रखी हैं इन्होंने, एनुअल प्रीमियम एक का दो लाख रुपए है, दूसरा का तीन लाख है। दोनों पॉलिसियां एक फरवरी दो हज़ार इक्कीस के बाद, और जो तीन लाख वाली पॉलिसी है वो टैक्सेबल होएगी। इसी प्रकार अलग अलग एक और एग्जांपल दे रखा है कि एक लाख की एक पॉलिसी ले रखी है हमने, एक डेढ़ लाख की ले रखी है और तीसरी तीन लाख रुपए की ले रखी है। तो कितना माफ होगा? ए और बी जो पॉलिसी है इनका दोनों का मिलाकर ढाई लाख है और तीसरी पॉलिसी तीन लाख की है, तो वो तीन लाख वाली है जो वो टैक्सेबल होगी। एग्जाम्पल छह दे रखा है जिसके अंदर ढाई लाख की एक पॉलिसी ले रखी है, पर ये एक चार दो हज़ार बीस को ली है। दोस्तों ये ध्यान रखना है कि एक फरवरी दो हज़ार इक्कीस के बाद ली हो, एक फरवरी दो हज़ार इक्कीस के बाद, तो ये ढाई लाख की पॉलिसी है। इक्कीस के बाद वाली पॉलिसी तीन है, ये एक लाख की है, डेढ़ लाख की है और तीन लाख की है। तो ये तीनों चारों पॉलिसीज के अंदर क्या माफ होगा? ये तो एक चार दो हज़ार बीस की है, ये तो पूरी की पूरी माफ है, और ये एक चार इक्कीस की है और ये भी एक चार इक्कीस की, इन दोनों को मिलाकर ढाई लाख, एक लाख और डेढ़ लाख बन रहा है, ये दोनों एग्जाम्प्ट हो जाएंगी और तीन लाख वाली टैक्सेबल हो जाएगी।
अब इसके बाद एग्जाम्पल आ गया एक्स ए बी सी, चार पॉलिसीज हैं। ये सभी पॉलिसी एक एक फरवरी दो हज़ार इक्कीस के बाद ले रखी हैं। तो ये दो लाख रुपए की है, ये एक लाख की है, ये डेढ़ लाख की है, ये तीन लाख की है। तो कौन सी एग्जाम्प्ट करेंगे हम? देखिए दोस्तों, जो पहली एक्स पॉलिसी है ये तो दो लाख रुपए की है और ये पूरी की पूरी एग्जाम्प्ट हो जाएगी क्योंकि दो लाख रुपए से ढाई लाख से कम है, ठीक है। और ये तीनों पॉलिसी जो कुल मिलाकर अगर इनमें देखें तो एक्स को भी बीच में जोड़ दें तो ढाई लाख से ऊपर जो बन रही हैं, तो ये तीनों ए बी सी तीनों टैक्सेबल हो जाएंगी। उसके बाद फिर एग्जाम्पल आ गई कि एक लाख, एक लाख, डेढ़ लाख और तीन लाख, तीन पॉलिसीज करा रखी हैं। एक्स ए बी सी चार पॉलिसीज करवा रखी हैं, तो कौन सी Exemption होगी, कौन कौन सी एग्जाम्प्ट हो गई और कौन सी टैक्सेबल। तो एक्स जो पॉलिसी है एक लाख रुपए की है ये एग्जाम्प्ट हो जाएगी। उसके बाद ए पॉलिसी है ये भी एग्जाम्प्ट हो सकती है क्योंकि ढाई लाख तक दोनों का जोड़ मिलाकर ढाई लाख बन रहा है। बी जो पॉलिसी है वो डेढ़ लाख की है, तो ज्यादा फायदा क्या होगा, एक लाख और डेढ़ लाख दोनों को मिलाकर अगर Exemption ले ली जाए तो ढाई लाख बन जाएगी। तो ए और सी टैक्सेबल कर देंगे हम, एक्स और बी जो है वो एग्जाम्प्ट कर देंगे। इसके बाद पॉलिसी आ गई एक लाख, एक लाख और डेढ़ लाख और तीन लाख की, चार पॉलिसीज आ गई। एक चार इक्कीस को, एक चार बाईस, एक चार बाईस, एक चार बाईस। तो इनकी तो इस एग्जाम्पल में दोस्तों ये दिखाने की कोशिश की गई है कि जो एक्स पॉलिसी है इसके ऊपर उसने ULIP का क्लेम नहीं किया Exemption, तो अगर एक्स के ऊपर वो क्लेम नहीं करता तो वो ए और बी के ऊपर क्लेम कर सकता है। तो ये दोस्तों समझाने की कोशिश की है कि असेसी अपनी मर्जी से छोड़ सकता है, अगर उसने क्लेम नहीं किया तो वो छोड़ सकता है, उसके बाद वो उसको ढाई लाख रुपए तक की Exemption ले सकता है। अब इसके बाद ये आ गई पॉलिसी, इसके अंदर पांच पॉलिसीज है, एक लाख रुपए की, एक लाख, एक लाख और डेढ़ लाख और तीन लाख, ये पॉलिसीज ली हुई हैं। एक चार इक्कीस, एक चार इक्कीस, एक चार बाईस, एक चार बाईस, एक चार बाईस, ये छह लाख रुपए की इसने करा रखी है और ये बारह लाख रुपए की एनकैशमेंट करवाई है और ये बारह लाख की करवाई है, ये अठारह लाख की, ये चौंतीस लाख की। तो अब ये इसमें कैसे एनकैश करवाएगा, तो इसके अंदर उसको ढाई लाख की छूट मिलनी है, तो वो देख लेगा कि मुझे बेनिफिट कहाँ पर है। जैसे एक्स एक्स पॉलिसी और एक्स पॉलिसी सिर्फ छह लाख रुपए उसे मिला है, तो छह लाख की Exemption उसे लेने का कोई फायदा नहीं है। वाई पॉलिसी है जो उसके अंदर बारह लाख रुपए मिले हैं और जो बी पॉलिसी है इसके अंदर अठारह लाख मिले हैं, तो अगर वाई और बी वो Exemption करवा ले तो उस अच्छा रहेगा। इन दोनों का प्रीमियम जो मिलाकर एक लाख और डेढ़ लाख ढाई लाख रुपए हो जाएंगे, तो एक्स ए और सी ये तीनों टैक्सेबल हो जाएंगी। तो दोस्तों ये सारी थी जो सर्कुलर लेटेस्ट जारी हुआ है उसके बारे में डिटेल। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो हमारे वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। धन्यवाद दोस्तों।